Hello students, math में हमारी एक्सरसाइज चल रही है AREAS RELATED TO CIRCLES। तो स्टूडेंट इस एक्सरसाइज, जिस यूनिट की एक्सरसाइज नंबर 12.3 का क्वेश्चन नंबर 15 को हम सॉल्व कर रहे हैं। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 15 क्या है देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 हमें दिया हुआ है इन ए गिवन फिगर, आपको एक फिगर दिया हुआ है, ABC is the quadrant. A B C क्या है, एक क्वाड्रेंट है। अब स्टूडेंट आपको पता है क्वाड्रेंट में 90 डिग्री का हो गया ये। अच्छा, quadrant of a circle is radius 14। तो स्टूडेंट ये जो इससे जो क्वाड्रेंट की जो रेडियस जो है ये जो है कितनी है, 14 है। तो स्टूडेंट यहां से आप समझिए ये भी 14 हो जाएगी, ये भी 14 हो जाएगी, क्योंकि रेडियस है, it's all of the part of the radius, same as radius. तो स्टूडेंट यहां से ये रेडियस जो है कितनी होगी, 14 सेंटीमीटर होगी, यानी ए बी की वैल्यू कितनी होगी 14, और ए सी की भी वैल्यू कितनी होगी 14 हो गई। अब हमें दिया हुआ है and the semi circle is drawn on the BC as diameter. अगर अब यहां से लेके यहां तक अगर एक बीसी खींची जाती है, उसका डायमीटर, डायमीटर पर क्या है, एक सेमी सर्किल खींचा गया है। Find the area of the shaded region. तो स्टूडेंट ये जो शेडेड रीजन जो है, जो मैंने ब्लू कलर से जो बनाया है, इसका हमें एरिया जो है वो फाइंड आउट करना है। तो स्टूडेंट क्वेश्चन को समझते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं हम, क्वेश्चन का सॉल्व करने का हम क्या करते हैं, फॉर्मेट तैयार करते हैं। स्टूडेंट सबसे पहला स्टेप मैं यही है, मैं आपको बताता हूं। इससे क्या होता है स्टूडेंट, क्वेश्चन जो है हमें पता हो जाता है कि स्टेप बाय स्टेप हमें कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि यहां पर क्वेश्चन को पढ़ के तो थोड़ा हौच-पौच सा हो जाएगा आपके माइंड के अंदर, पर यहां से हम क्वेश्चन के अंदर समझ सकते हैं हमें स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। तो स्टूडेंट अगर हम, हमें ये शेडेड पार्ट का ये जो, जो ब्लू कलर का जो मैंने आपको कर दिया है, इसका रीजन हमें फाइंड आउट करना है। अगर हम इसमें जो है हम इसका फॉर्मेट तैयार करते हैं, अगर हम एरिया ऑफ शेडेड रीजन अगर निकालना चाहें, एरिया ऑफ शेडेड रीजन, यही तो हमें निकालना है, एरिया ऑफ शेडेड रीजन। तो स्टूडेंट अगर हम इसके अंदर क्या करें, एरिया ऑफ सेमी सर्किल, पहले हम क्या करते हैं एरिया ऑफ सेमी सर्किल ले लेते हैं। देखो सेमी सर्किल हो जाएगा, ये रेडियस हो जाएगी, यहां से सेमी सर्कल का एरिया निकालें और सेमी सर्किल के एरिया में से पहले मैं लिख लेता हूं area of semi circle, area of semi circle. Area of semi circle में से स्टूडेंट हमें क्या करना है, एरिया ऑफ द, हम इसमें से जो हमें सेक्टर जो दिया हुआ है उसमें से हम माइनस ए, देखो एरिया ऑफ सेक्टर निकालेंगे, एरिया ऑफ सेक्टर हो गया, ये हमारा सेक्टर हो गया। अगर हम इस एरिया ऑफ सेक्टर में से अगर हम इस ट्राइंगल का एरिया माइनस कर दें तो हमारा ये वाला रीजन आ जाएगा और ये रीजन प्लस ये जो हो जाएगा ये हमारे किसका, शेडेड पार्ट का हो जाएगा। तो student area of sector, area of sector, तो स्टूडेंट इस सेक्टर का नाम क्या है, A B D C, A B D C.
A B D C minus क्या हो जाएगा, एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या है हमारा A B C, area of A B C. तो स्टूडेंट इस टाइप से हमने जो था अपने क्वेश्चन का फॉर्मेट जो है वो तैयार कर लिया है कि हम इस जो शेडेड रीजन जो है उसका किस टाइप से हम इसे सॉल्व कर पाएंगे। तो स्टूडेंट अब स्टेप बाय स्टेप हमें क्या करना है, देखो अब क्वेश्चन हमारा इजी हो गया। एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालते तो पहले हमें एरिया ऑफ सेमी सर्किल निकालना होगा, इसे एक पार्ट में निकाल लेंगे, एरिया ऑफ सेक्टर निकाल लेंगे और एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल लेंगे और हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले क्या करते हैं, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट निकाल लेते हैं। तो स्टूडेंट इसके लिए अगर हम क्या करते हैं, as area of the quadrant of circle अगर हम करेंगे तो स्टूडेंट यहां से देखिए, अगर हम एरिया ऑफ क्वाड्रेंट को अगर हम निकाल लें तो यहां से देखिए हमारा ये एंगल जो है कितने डिग्री का हो गया, 90 डिग्री का हो गया। और जो 90 डिग्री का एंगल हो जाएगा तो इसके थ्रू हम क्या करते हैं, सबसे पहले थीटा की वैल्यू निकालेंगे। पर स्टूडेंट एक काम करते हैं हम, क्योंकि हमें यहां पर क्या है, देखो हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो हमें ये जो है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, दे, देख रहे हैं आप, जो सर्किल जो ड्रॉन है वो उसके डायमीटर पे, तो सबसे पहले इसका डायमीटर निकालेंगे। डायमीटर जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेनिस हो जाएगी। तो सबसे पहले हम पाइथागोरस थ्योरम को यूज करते हैं और हाइपोटेनिस यानी कि बी सी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं। तो student B C equal to क्या हो जाएगा, हाइपोटेनिस इक्वल टू क्या होता है, altitude square upon base square हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहां से कितना हो जाएगा, एल्टीट्यूड की वैल्यू क्या है, ए बी का स्क्वायर और प्लस क्या है आपके ए सी का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर है। तो स्टूडेंट यहां से देखिए, क्योंकि ये जो होती है ये इसकी रेडियस थी हमारे सर्किल की, सेमी सर्किल की, या क्या है ये रेडियस है, क्वाड्रेंट की क्या है ये रेडियस है, तो उनकी रेडियस की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें, रेडियस कितनी है 14, तो 14 एल हो जाएगा, सॉरी 14 परपेंडिकुलर हो जाएगा और 14 इसका बेस हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहां से हम देखें तो ए बी की वैल्यू कितनी है 14, 14 का स्क्वायर कर दीजिए, प्लस ए सी की वैल्यू कितनी है 14, इसका भी स्क्वायर कर दीजिए। तो स्टूडेंट 14 और 14 का अगर आप स्क्वायर करेंगे तो यहां से देखिए 14 का स्क्वायर कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर दीजिए 14 इंटू फोर्टीन, तो देखिए 4 4 जा कितना हो गया 16, 6 1 हो गया, 4 1 जा 4 एंड 5, यहां से कितना हो गया 1 एंड 4, तो कितना हो गया 196। तो स्टूडेंट 196 प्लस 196 हम सॉल्व कर लेते हैं, कितना हो गया 196 प्लस 196, दोनों को ऐड कर दीजिए, 6 एंड 6 12, कितना हो गया 12, 1 कैरी हो गया, 9 एंड 9 18, 18 एंड 1 19, 1 कैरी हो गया, कितना हो गया 392। तो स्टूडेंट यहां से ये कितना हो गया हमारा 392, 392। स्टूडेंट्स इसका अगर हम स्क्वायर करते हैं, आप एक और काम कर सकते हैं, अगर हम इन दोनों का अगर हम स्क्वायर करते हैं तो स्टूडेंट ये कितना हो जाएगा हमारा, हम इसे क्या लिख सकते हैं 14, देखो 14 इंटू फोर्टीन हो जाएगा, 14 इंटू फोर्टीन इंटू क्या हो जाना है स्टूडेंट 2, यहाँ से कितना हो जाएगा, 14 का स्क्वायर है, 14 इंटू फोर्टीन इंटू टू। तो स्टूडेंट यहाँ से हम अगर इसका स्क्वायर रूट लेंगे, या हम एक काम करते हैं अगर हम इसका 392 का स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो स्टूडेंट क्या मिल जाएगा, 14 अंडर रूट टू निकाल लीजिएगा आप। तो स्टूडेंट यहाँ से क्या आ जाएगा, 14 अंडर रूट टू हो जाएगा। तो यानी कि स्टूडेंट ये किसकी वैल्यू है, ये आई है बीसी की वैल्यू। बीसी की वैल्यू कैसे आ गई, क्योंकि इसके बाद में इसका अंडर रूट कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, 14 अंडर रूट टू हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए बीसी की वैल्यू कितनी आ गई है, 14 अंडर रूट टू। तो मैं यहाँ से नोट कर देता हूँ बीसी की वैल्यू कितनी होगी, 14 अंडर रूट टू। तो ये जो है स्टूडेंट आप ध्यान दीजिए, ये किसकी वैल्यू है, बीसी की वैल्यू है। ये डायमीटर है, एज ए डायमीटर लेना है, अगर रेडियस करेंगे तो ये 2 से डिवाइड हो जाएगी, तो आर इक्वल टू कितनी हो जाएगी, 14 अंडर रूट टू अपॉन टू से कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 7 टाइम, यानी आर की वैल्यू कितनी होगी, 7 अंडर रूट टू। तो स्टूडेंट इसकी ये रेडियस कितनी होगी, 7 अंडर रूट टू। ये हमें जो हमारा ऊपर से एक और जो सेमी सर्किल जो खींचा जाएगा उसकी रेडियस आ गई है 7 अंडर रूट टू। तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए हमने अपनी उसकी रेडियस निकाल ली है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम निकालते हैं, क्योंकि हमें क्या चाहिए, एरिया ऑफ, एक एक स्टेप में कर लेते हैं, area of triangle ABC. ये क्या है, राइट ट्रायंगल है। क्या है ये हमारा, राइट ट्रायंगल। तो इसका कर लीजिए क्या, क्या राइट ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, one upon two into base into altitude या हाइट, सेम थिंग है, एल्टीट्यूड भी कह सकते हैं हम इसे। तो स्टूडेंट वन अपॉन टू, बेस कितना है, बेस भी क्या है 14 है, एल्टीट्यूड कितना है वो भी 14 है, तो 14 इंटू फोर्टीन। तो स्टूडेंट यहाँ से डिवाइड कर दोगे कितना जाएगा, 7 टाइम, तो 7 इंटू फोर्टीन। तो स्टूडेंट 7 इंटू फोर्टीन हो जाएगा हमें, इसकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, सेवन फोर जा कितना हो गया 28, एट टू कैरी हो गया। ओके स्टूडेंट सेवन फोर जा twenty eight, eight to carry हो गया, तो कितना हो गया सेवन वन जा सेवन वन टू नाइन। तो स्टूडेंट ये कितना आ गया 98 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये अंदर वाला, ये जो हमारा राइट ट्रायंगल जो है इसका एरिया कितना आ गया 98 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट देखिए हमें, अ, जो एरिया है वो एबीसी के राइट ट्रायंगल जो है इसका हमें एरिया मिल चुका है। अब स्टूडेंट ये तो हमें एरिया इसका मिल गया है। अब इसके साथ में क्या करना है, हमें अपने सेक्टर का एरिया फाइंड आउट करना है, सेमी सेक्टर का जो है इसका एरिया फाइंड आउट करना है। तो area of the semi, area of the sector, area of sector. तो स्टूडेंट सेक्टर क्या है, A B D C, A B D C equal to क्या हो जाएगा, थीटा अपॉन थ्री सिक्सटी। देखिए फर्स्ट स्टेप में हमने क्या कर लिया, फर्स्ट स्टेप में हमने क्या करा है, अपना एरिया राइट ट्रायंगल का निकाल लिया। अब एरिया ऑफ सेक्टर निकाल ले रहे हैं, तो 360 इंटू क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. तो स्टूडेंट थीटा की वैल्यू कितनी है, 90 अपॉन 360 हो जाएगा, इंटू पाई की वैल्यू 22 अपॉन 7 इंटू are radius कितनी है 14 इंटू 14। तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए वन अपॉन फोर हो जाएगा, अब यहाँ से सेवन से कितना गया? टू टाइम, टू से हुआ ये टू टाइम और टू से ये हुआ इलेवन टाइम, तो अब कितना मिल गया? इलेवन इंटू फोर्टीन, कितना हो गया? इलेवन इंटू फोर्टीन। तो स्टूडेंट इलेवन इंटू फोर्टीन अगर आप करोगे, इलेवन टी इलेवन की फोर्टीन में मल्टीप्लाई करोगे one hundred fifty four centimetre square. तो एरिया जो है राइट ट्रायंगल का जो एरिया है ये कितना आ गया है? One hundred fifty four centimetre square. तो स्टूडेंट देखिए ट्रायंगल राइट ट्रायंगल का आ गया, सेमी इसका आ गया, सेमी सेक्टर का भी आ गया आपका। अब हमें एरिया ऑफ सेमी सर्किल निकालना है। तो student area of semi circle क्या होता है? Area of semi circle is equal to one upon two pi r square. Third step में क्या कर रहे हैं? Area of semi circle, semi circle जो हो जाएगा उसका एरिया क्या हो जाएगा? One upon two into pi r square. One upon two pi की value twenty two upon seven into r square कितनी होगी? Fourteen into fourteen. Okay student, seven से टू टाइम, टू से टू डिवाइड हो गया, कितना हो गया? ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन। तो स्टूडेंट हमें यहां से क्या मिला है? ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन। देखिए स्टूडेंट कितना हो गया, सेवन से टू टाइम, टू से टू डिवाइड हो गया, तो हमें हमें यहां से क्या मिल गया है? ट्वेंटी टू इंटू फोर्टीन हो गया। तो स्टूडेंट यहां से आप देखिए, तो हमें हमें करना क्या है, यहां पर आर जो हमारी रेडियस जो आई है, तो स्टूडेंट यहां से देखिए रेडियस कितनी आई है हमारी, सॉरी स्टूडेंट यहां से हमारी रेडियस जो है, हमारी इसकी रेडियस 14 अंडर रूट टू नहीं है, जो रेडियस जो है इसकी कितनी है? सेवन अंडर रूट टू है। तो स्टूडेंट यहाँ से आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दोबारा से सॉल्व कर लेते हैं, वन अपॉइंट टू इंटू कितना हो जाएगा? Twenty two upon seven into seven under root two, r square हो जाएगा सेवन अंडर रूट टू। अब आप ध्यान दीजिए सेवन अंडर रूट टू की सेवन अंडर रूट टू में मल्टीप्लाई करोगे तो seven into seven is to क्या हो जाएगा? Forty nine into under root two की वैल्यू टू में हो जाएगी, तो ये कितना हो जाएगा? Seventy sorry forty nine into two. तो स्टूडेंट यहां से क्या हो जाएगी ये वैल्यू फोर्टी नाइन इंटू two कर दूं मैं, फोर्टी नाइन इंटू टू हो जाएगा। तो स्टूडेंट देखिए टू से इसे डिवाइड करा सेवन टाइम, सेवन टाइम हो गया। अब स्टूडेंट देखिए टू से टू डिवाइड हो गया, तो हमें यहां से कितना मिला है? ट्वेंटी टू इंटू सेवन। तो स्टूडेंट ट्वेंटी टू की सेवन में मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ट्वेंटी टू इंटू सेवन कितना हो जाएगा? One hundred fifty four centimetre square. तो स्टूडेंट जो हमारा सेमी सर्किल का एरिया है वो भी कितना आएगा? 154। देखो सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन का फोर वन कैरी हो गया, सेवन सेवन टू जा फोर्टीन एंड वन फिफ्टीन, तो 154 आ गया। अब स्टूडेंट हमें करना क्या है, हमें अपने फॉर्मेट में क्वेश्चन के जो फॉर्मेट जो हमने बनाया था उसके अंदर रखे देते हैं। तो देखिए फोर्थ स्टेप में हम क्या करते हैं, इसके अंदर एरिया जो हमें अपनी वैल्यूज जो है उन्हें पुट कर देते हैं। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो हमें निकालना है, एरिया ऑफ शेडेड रीजन, जो हमें निकालना है एरिया ऑफ सेमी सर्किल। तो student area of semi circle कितना आया है 154, पुट कर दें 154, बिल्कुल ठीक है, minus area of sector ABD, area of sector कितना आया है, area of sector ABDC कितना आया है 154, 154 कर लिया जी, minus area of right triangle कितना आया है, एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल कितना आया है स्टूडेंट 98, 98, सॉल्व कर दीजिए। तो स्टूडेंट 154 में से अगर हमने, अ, 98 को माइनस करा तो स्टूडेंट कितना आ गया 96, सॉरी 56 आ जाएगा। देखो 154, देखिए 154 में से हमने 98 को माइनस कर दिया तो स्टूडेंट कितना आ गया 56। अब 154 में से अगर हमने 56 को माइनस करा तो कितना आ गया हमारा स्टूडेंट 98 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट हमारे जो शेडेड पार्ट का जो रीजन है वो कितना आ गया है 98 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन नंबर 15 जो है वो सॉल्व हो गया है। अब हम क्वेश्चन नंबर 16 को सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट्स अब हमारा 12.3 का AREAS RELATED TO CIRCLES जो हमारी एक्सरसाइज जो चल रही है 12.3 यूनिट नंबर 12 जो है उसका लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। तो स्टूडेंट इसे भी सोल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन हमारा किस टाइप से दिया हुआ है, calculate the area of the design. Student इस टाइप से हमें एक फिगर दिया हुआ है, इसके अंदर ये एक डिजाइन दी हुई है। Calculate the area of the design region in the given figure common between the two quadrant. तो स्टूडेंट यहां पर देखिए टू क्वाड्रेंट हो गए हमारे, टू पार्ट हैं, इनके बीच में ये डिजाइन कॉमन है दोनों क्वाड्रेंट के अंदर में, ठीक है ना। तो quadrant of circle of radius 8 centimetre each. तो स्टूडेंट यहां से देखिए इसकी जो रेडियस है वो कितनी है 8 सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट देखिए जैसा हमने अपना प्रीवियस क्वेश्चन करा है बिल्कुल उसी टाइप से 8 सेंटीमीटर रेडियस रहेगा, इस रेडियस के अकॉर्डिंग ये वाला क्वाड्रेंट बन जाएगा और इस रेडियस के अकॉर्डिंग ये वाला क्वाड्रेंट जो है ये आपका बन जाएगा। तो स्टूडेंट हमें देखिए हमें क्या है, ये इस जो बीच में कॉमन जो डिजाइन बन के आई है, ये, ये मैंने ब्लू कलर से थोड़ा जो बना दिया है, इसे शेडेड रीजन बोला गया आपके क्वेश्चन में। तो इस शेडेड रीजन का जो है हमें क्या निकालना है, इसका एरिया हमें फाइंड आउट कर देना है क्वेश्चन। तो स्टूडेंट सबसे पहले क्या करते हैं, इसका फॉर्मेट डिजाइन फॉर्मेट तैयार करते हैं, जैसा कि मैं आपको बताता हूं। सॉल्यूशन कर लेते हैं हम इसका। तो सबसे पहले हम इसका फॉर्मेट तैयार करते हैं। तो area of the design, area of shaded design या शेडेड पार्ट, एक ही बात है। कैसे कर सकते हैं स्टूडेंट, अगर हम इसमें एरिया ऑफ जो हमारे सेगमेंट हैं, देखो दोनों के दोनों बराबर हैं, यहां से क्रॉस लाइन हो जाएगी इसके लिए जो हो जाएगी, ठीक है, हम इसकी वैल्यू निकाल लेंगे, निकालेंगे जैसे जैसे निकालेंगे तो ये दोनों जो हैं एरिया बिल्कुल हमारे सेम हो जाएंगे, सेम क्वाड्रेंट हो जाएंगे, क्योंकि 90 डिग्री 90 डिग्री और साइड भी जो रेडियस जो है वो हमारी कॉमन है। तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा, 2 इंटू एरिया, तो हम यहां पर इन दोनों का एरिया निकालेंगे, 2 इंटू क्या हो जाएगा एरिया एरिया ऑफ सेगमेंट। तो स्टूडेंट यहां पर सेगमेंट अगर हम ए वाले के लिए लेंगे तो ए एफ सी डी हो जाएगा, बी वाले इस वाले पोर्शन को लेंगे तो क्या कर सकते हैं हम ए ई सी बी। तो स्टूडेंट दोनों की, क्योंकि जो डायमेंशन है वो इक्वल है, रेडियस इक्वल है, तो दोनों को यानी कि क्या हो जाएगा हमारा सेगमेंट जो हो जाएगा segment A F C D, A F C D, area of A F C D is equal to area of B A F C, B A F C बोल सकते हैं इसे, दोनों का एरिया बराबर आएगा क्योंकि जो रेडियस है वो इक्वल है। तो student area of the segment हो गया, एरिया ऑफ द सेगमेंट कोई सा भी सेगमेंट लगा लो दोनों का बराबर आएगा, तो हम लगा रहे हैं A F C D, A F C D. Okay student, अगर हम इसमें से ए, इस जो हमें जो, अ, सेगमेंट का जो हमने एरिया यानी का area of segment A E C B, अगर हम इससे सेगमेंट का हमें निकालना है तो स्टूडेंट इसके लिए अगर हमें सेगमेंट का निकालना है तो कितना होगा, टू इंटू क्या हो जाएगा एरिया ऑफ सेक्टर, सेक्टर का निकाल लेंगे क्योंकि हमें शेडेड पार्ट निकालना है, तो इसका क्या हो जाएगा एरिया ऑफ सेक्टर, सेगमेंट था वो A, A F C D, A F C D minus क्या हो जाएगा area of triangle A B C, right triangle, right triangle A B C. इस शेडेड पार्ट को निकालने के देखिए ये वाला सेक्टर बन जाएगा इस तरीके से और ये वाला इधर बन जाएगा सेक्टर। इन दोनों में से अगर हमने ट्रायंगल का एरिया अगर हम माइनस कर देंगे तो देखिए ये वाला हिस्सा आ जाएगा, और जब इसका निकालेंगे तो इसका ये वाला हिस्सा आ जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे तो स्टूडेंट हमारा शेडेड पार्ट का रीजन आ जाएगा। तो स्टूडेंट अब हम शुरू करते हैं, ये हमारा हो गया फॉर्मेट क्वेश्चन का, यानी हम किस टाइप से इसे पुट करेंगे। अब हम इसे निकालना स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट देखते हैं द डिजाइन, तो स्टूडेंट हमें डिजाइन क्या दी हुई है, the design area of in common region, दोनों रीजन क्या है, कॉमन बिटवीन टू सेक्टर। तो टू सेक्टर कौन कौन से हैं, कॉमन कौन कौन से हैं इसमें, टू सेक्टरों के नाम क्या है, B A E C and D A F C. देखिए डी ए एफ सी और कौन से में कॉमन है, B A E C, B A E C. यहां से स्टार्ट किया या यहां से स्टार्ट करोगे तो ऐसे चला जाएगा, ठीक है, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता, चारों हमारे जो रीजन है वो रीजन ही डिनोट होने चाहिए। तो स्टूडेंट यहां से क्या हो जाएगा, अब हमें करना क्या है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने जो ये हमें रीजन जो दे रखे हैं यानी एरिया ऑफ B A E C, क्योंकि दोनों बराबर हैं, निकाल लीजिए 90 upon three sixty into pi r square, 90 upon three sixty into pi की value twenty two upon seven into r की वैल्यू कितनी है, रेडियस कितनी है 8, तो स्टूडेंट कितनी हो जाएगी 8 into eight one upon four, two time. Okay student, two time, तो यानी twenty two into eight upon seven, तो स्टूडेंट क्या हो जाएगा twenty two into eight to जा सिक्सटीन, यानी twenty two into sixteen upon कितना हो जाएगा सेवन, यानी कि three hundred fifty two upon seven. ये आ गया हमारे एक पार्ट का जो सेक्टर जो है उसका एरिया हमारा हमने निकाल लिया है। अब स्टूडेंट ये जो राइट ट्रायंगल जो आया है इसका भी एरिया निकाल लेते हैं। तो इसका एरिया निकालते हैं तो इसका एरिया क्या हो जाएगा हमारा, एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल, क्या नाम दे दें, A B C, A B D या ए बी सी, एक ही बात है, ए क्योंकि दोनों तरफ बराबर होगा, ए बी डी का हम निकाल लेते हैं। वन अपॉइंट टू इंटू क्या हो जाएगा बेस, बेस क्या है डी सी, बेस क्या है डी सी इंटू हाइट क्या है डी ए या ए डी, तो स्टूडेंट कितनी हो जाएगी one upon two into B C कितनी है एट इंटू हाइट भी कितनी है एट, यहाँ से डिवाइड करा four time, four into eight is equal to कितना हो गया एट फोर जा कितना हो गया थर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर। तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए हमारा एरिया ऑफ ट्राइंगल भी हमारा आ चुका है। अब हम इन दोनों को देखिए, दोनों चीज सेगमेंट्स के हमारे दोनों चीजों के हमें एरिया आ चुके हैं, हमें ट्राइंगल का चाहिए, हमें सेगमेंट का चाहिए। अब अपने फॉर्मूले के अंदर इन्हें पुट कर देते हैं। तो स्टूडेंट फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं तो हमारे क्या area of the shaded part, shaded part या रीजन इक्वल टू क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सबसे पहले क्या था two into area of the sector. तो एरिया ऑफ द सेक्टर कितना आया हमारा, अब देखो ऐसे सेक्टर जो हैं दो हैं, एक ये वाला सेक्टर है, एक ये वाला सेक्टर, दोनों की रेडियस कॉमन है यानी बराबर है, तो एरिया भी कॉमन आएगा। तो स्टूडेंट इसलिए हम टू की मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो इसका कितना आया था two three hundred fifty two upon seven. अब इसमें से माइनस क्या हो जाएगा, माइनस क्या कर रहे हैं हम, इसमें से माइनस इस वाले पूरे पोर्शन में से ट्राइंगल का, यानी आप देख रहे हैं मैं आपको एक रफ करके दिखा दूं, अगर हमें हम इस ट्राइंगल का एरिया इसमें से माइनस कर दें तो इस पट्टी का ये जो हमारा शेडेड रीजन है इसका आ जाएगा, और इसी टाइप से ये है, एक इसका शेडेड रीजन निकालो, इसमें एक और ऐड कर देंगे तो हमारा शेडेड पार्ट जो है प्रॉपर जो शेडेड पार्ट है इसका एरिया हमारा फाइंड आउट हो जाएगा। तो इसीलिए क्या करेंगे, इसमें से जो एरिया जो है इसका ये हमने क्या कर दिया स्टूडेंट, माइनस कर दिया है। अब इससे एलसीएम ले लीजिए, तो इसीलिए क्या होगी, दो की मल्टीप्लाई इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि माइनस करने के बाद में वो शेडेड पार्ट आ जाएगा, तो दूसरी तरफ भी आएगा, इसलिए टू की मल्टीप्लाई है। टू इंटू देखिए सेवन वन जा कितना हो जाएगा सेवन, सेवन वन की थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू में हुई, three hundred fifty two minus seven की मल्टीप्लाई कितने में हुई है, सेवन की मल्टीप्लाई हुई है थर्टी टू में, तो सेवन थर्टी टू सेवन जा कितना हो गया टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर।
तो स्टूडेंट यहाँ से देखिए two into three hundred fifty two minus two hundred twenty four is equal to कितना हो जाएगा? One hundred twenty eight upon seven. One hundred twenty eight यानी एक सौ अट्ठाईस में दो की गुणा करी तो कितना आ गया? Two hundred fifty six upon seven centimetre square. तो student area of the shaded region, जो शेडेड रीजन ये जो आया था हमारा शेडेड पार्ट जो था स्टूडेंट, इसका एरिया कितना आ गया हमारा? 256 अपॉन सेवन सेंटीमीटर स्क्वायर। स्टूडेंट्स ध्यान रखिए हमारी जो एक्सरसाइज है, ये एक्सरसाइज हमारी चल रही है 12.3, उसका क्वेश्चन नंबर 16 जो है last question of the exercise था, वो भी हमारा सॉल्व हो चुका है। तो स्टूडेंट हमारी एरिया रिलेटेड सर्किल NCERT की बुक आज हमारी कंप्लीट हो गई है। इससे आगे अगर हम इसे करेंगे तो स्टूडेंट ध्यान रखिए R D Sharma next video से मैं रिवीजन कराऊंगा आपके मैथ का, जो कि आपके मैथ के अंदर बहुत ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है उनका आर डी शर्मा बुक में से रिवीजन कराऊंगा। तो स्टूडेंट उसके लिए आप देखते रहिएगा वीडियो को, आगे की जो भी वीडियो आएंगी जब तक वीडियो को देखते रहें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आप आगे चैनल की वीडियो को देखते रहें। जय हिंद।